ओम श्यान्ति मुझे कहा कि नशे के उपर बोलना है और ज़्यादा तर हमारे सामने वो बैठे हैं सारे ही नशा करने व vontade बैठे हुए है सच है नशी है, सभी नशे करने व vontade बैठे है हम सब नशा किये बिना रह नहीं सकते मैंने पांच-पांट साल के बच्चे को नशा करते देखा है जब वो अंगुठा जूसरा होता है वो भी एक नशा है आप उसकी उगुठा भाहर निकाल दो, थोड़ी देर बाद उसका फिर उगुठा मुँं में चला जाता है और उस उगुठे के चार तरव देखो, कुछ भी नहीं निकल रहा होता लेकिन वो उसको चूसते, चूसते, चूसते उसको मज़ा आ रहा होता है और कभी आपने पांस साल के बच्चे को, छे साल, साल के बच्चे को अंगुठा चूसते देखा हो, वो भी इतना ही मजा और इतनी मस्ती ले रहा होता है, जिस तरह लोग दूसरा नशे वाले ले रहे होते हैं, उस अंगुठे चूसने वाले को, उस अंगुठा हटाने के लि तो वो उसके मूँ में डाल देते हैं, वो निपल चूसता रहता है, थोड़ थोड़ा शहद आता रहता है, तो वो धीरे धीरे उसको समझ नहीं आता है, ये लूँ या वो लूँ, ये लूँ और धीरे धीरे वो निपल उसको रिपलेस कर जाता है, अंगुठे को, फिर फिर शहाद थोड़ी खतम करते हैं, कि वो खाली उसको चूजता रहे। तो धीरे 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 वो वहां तक आता है। Rehabilitation Center में भी हमने देखा है, नशे को नशे से ही काटा जाता है। लोहे को, लोहे को लोहे से ही काटते हैं। लेकिन गरम लोहे को फंडे लोहे से काड़ते हैं, ठीक है ना, तो जब हम कोई नशा करते हैं, नशा क्या चीज है, नशा मतलब डिपेंडेंसी, निर्भरता, लत, नशा मतलब आदत, आदत, जैसे हम नशा शब्द लेते हैं, तो हमारे मन में पिक्चर बन जाती है, शरापी के नाली में गरा हुआ है, जुम रहा है, या रोज पीने वाला है, या श्मैक किया है, या कुछ ऐसा है, नशा मतलब आदत, चाय के भी नशेडी देखे हैं और, सुबह से शाम तक चाय पीते रहते हैं, चाय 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 चाय, चाय अब कुछ चीजों जो हमारे मन पर एसर करती हैं, ब्रेन पर, उसमें हम लटके आदिती बन जाते हैं, जैसे कोई हम दूद पीते हैं, तो आज तक ऐसा नहीं होआ कि पहले जब हम थे, आज से बीस साल से अगर मैं दूद भी रहा हूं, रोज एक गिलास तो ऐसा नहीं है कि पहले मैं एक कप लेता था, तो उ जैसे हिक खतम हो तो मेरा हालत खराब हो जाती है, तो दूद के साथ ऐसा नहीं है, लेकिन जो और हम ऑडक, जिसको मादक वदार थी कह ए पेशा और कोई लेते हैं तो उसके उपर डिपेंडेंसी बढ़ जाती है, डिपेंडेंसी बढ़ जाती है, और जब भी लेने वाला होता है, जब भी किसी ने शुरुवात करें इस नशे की, मैं ये चीजे थोड़ा सा हटा कर इसलिए बता रहा हूँ, कि जब हम स्टूडेंट्स को कराते हैं, बच्चों को तो अलग विदी से कराते हैं, फेक्ट्रिस में जाते हैं तो अलग विदी से, यहां अवेरनस के इसाफ़ से उस विदी से जानकारी दे रहे हैं, कि जब हम में से जैसे कोई जब नशे की और कैसे बढ़ता है तो धीरे धीरे वो उसका आदती कैसे होता है आज तक जिसने भी नशा करा जब शुरू कुए तो वो चोरी से किया आप नोट करें अगर आपके परिवार में या आपके इधर भी किसी ने किया या चोड़ा है या भी चोड़ रहे हैं पहली बार जब भी किया दूसरी बार तीसरी बार तो चोरी से किया तो ये नशा सबसे पहले क्या सिखाता है चोरी किसे ने बीडी, सिगरट, कुछ भी पिया हो, पहले चोरी से पिया खुले आम नहीं पिया पहले, सब के सामने पहले स्कूल में कई ना, कोई बीडी या सिगरट से राभ कुछ भी लिया, चोरी से लिया, जो मादक पदारता है दीरे दीरे वो चोरी बढ़ते बढ़ते सीना जोरी में बन गई कि जब उसका विवा हुआ, बढ़ा हो गया, मुखिया बन गया क्योंकि अब तो चोरी की लेथराइज है जो माबाप से छुप कर पीता था बच्चा धीरे धीरे बड़ा ओते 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 वो उनी के सामने पीने लग जया तो अब घर में जब उसके बाद जीवन में आए जो उसके रिष्टे में पहले थे जब नशा उसके जीवन में एंटर करा तो नशा चोरी से एंटर किया लेकिन जब नशा उसके पास घुष चुका था तब उसके बाद जो उसकी जीवन में आए उसकी वाईफ, उसके बच्चे तब उनके आगे वो सरे आम होना श्रूब गया वाईफ के आगे, बच्चों के आगे सरे बादा मुझे भी इस नशे के इतने नुकसान नहीं पता था जब मैं ब्रह्मा कुपारी में आज से 20 साल पहले आया तो किसी को पीता देखता था ये करता मैंने कहोता होगा लेकिन जब मैंने कुछ ऐसों के संपर्क में आया जो इस नशे से पीड़ी थे दो तरह के लोग नशे से पीड़ी थे एक तो जो पी कर रहा है वो इसमें सबसे ज़्यादा दुखी और सबसे ज़्यादा पीड़ी तो महिला है उसका पिता अगर नशा करता है तो उस बेटी का हाल पूछिए चाहे वो सिगरट पी कर आए चाहे शराब पी कर आए उस मुह में जो बदभू है दोनों की उससे वो अपनी बच्ची को जब गोद में उठाता है उसको गले लगाने के लगाता है बच्ची को पिता के रूप में तो उसको वो किये कैसा लगता है बदभू पिता के रूप में, भाई के रूप में, पती के रूप में और बाद में बेटे के रूप में मा के जीवन, एक महिला के जीवन में पुर्ष चार या पांच रिस्तों के रूप में आता है पिता, भाई, पती, बेटा और जब भी इन चारों रिस्तों में से कोई करता है तो घूम फिर कर असर उस महिला पर ही आता है आप में से भी कईयों के या किसी दूर के किसी का बेटा इसमें लट से पीडित है तो वो मा पीडित है भाई है कन्या विवा के घर आगई है दूसरे घर आगी है लेकिन उसे पता है उसका भाई नशा कर रहा है, तो वो यहाँ बैट बैट कर उस भाई के कारण दुखी है, मेरा स्कूल जाना हुआ, MCD के स्कूल, जो छोटे-छोटे स्कूल से हैं, प्रैमरीज के, तो वहाँ जब यह क्लास होई तो उसके बाद महिला इकठे होई, छोट छोटी, बच्चों की पाँचओं नशा करता है, बच्चियों ने बोला मारा पिता नशा करता है, मारता है, सारा दिन गली के बार पढ़ा रहता है, पीक, और जब भी हम यह नशा करते हैं, हम इसको justify करते हैं, यह बिलकुल ऐसे दलदल की तरह है, जब कोई वेक्ति आता है, और दलदल बे शुरु करता है, पैर डाल कर, और स यादा नहीं करता, जब चाहूं इसे छोड सकता हूँ, ये पहली गलत फेहमी वेक्ति को हो जाती है, कि जब चाहूं उसे छोड सकता हूँ. मैंने डिस्कवरी में या और जंगल में जाके अगर देखो, तो जो शेर आता है, जब घात लगा के बैठता है, तो जब तक उसका शिकार असके आसपास घूम रहा होता है, जब तक वो उसकी गिरफ्त में नहीं आता, शेर और वो सब ऐसे बैठे होते हैं, जैसे पत्थर की म जब उसे पता लगता है, जब तक कि वो इसकी गिरफ्त में आ चुका है, तब तक बहुत ज़्यादा देर हो चुकी है, और दलदल की एक विशेस्ता है, जब दलदल में कोई व्यक्ति धसता है, तो अब धसने के बाद वो जितनी ज़्यादा उस पे निकलने का मेहनत करता ह है, उसका अपना ही वजन उसे दलदल में और धसाता चला जाता है, तो वो उसकी मेहनत उसे नीचे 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 ले आती है, नशे के दुषप्रभाव, तो आप गूगल पे भी जाके देख सकते हैं, हमारे पास लोग आते हैं, जो नशा करते थे और जने कैंसर गुठका खाते हैं, जीवन पारक में कोई भाई आया, गुठका खाता था, एक दिन में 30-30, 40-40 गुठके खाता था, उसका यहां से काटा गया इतना, और यहां से पूरा इतना हिस्सा निकाल दिया गया, और वहां उसका जांग से पैच निकाला और जोडा गया, पूरा, जब उसे पहली बार पता लगा कि कैंसर हुआ है, तो उसके लिए पूरा जहान गूम गया, और डाक्टर ने कह दिया कि अब अपने दिन गिलनो, जो बेक्ती नशा करता है तो उसे ऐसा लगता है कि हमने ऐसे कईयों से सुना, बहादुरों से, उन रन बाकुरों से सुना, जिस तरह लोग बड़े बाहदूर होते हैं तो ऑझते हैं, मरेंगे तो मर जाएं, मरेंगे तो मर जाएं, कोई बात नहीं, आपने भी तो मरना है, हम भी मर जाएंगे, लेकिन ओवो मोत इतनी इतनी तर्दनाक होती है, जब हम होस्पिटल्स में उन से मिलने गए कईयों से, क्योंकि कई families के जब उसके संपर्क में थे और वो जब admit थे किसी का लीवर खराब हो जाता है शराब के कारण smoking के कारण जब उसके फेफडों में दिक्कत आती है गले में दिक्कत आ जाती है उस समय उसका हाल ऐसा होता है जैसे आपकी आँख खोल कर अगर कोई सुई चुभाए बार बार सुई ऐसे लगातार continuous चभातार है जैसे आपकी कंकडी आँख में घुस जाती है और वो आँख पलक जबकती है बंद करती है जबकती है खुलती है बंद करती है तो जितनी बार आँख हिलती है उतनी बार उसे दर्द होता है ऐसे उसे उस पॉर्शन में लगातार ऐसा दर्द होता पीड़ा उस समय वो कहता है कि मेरे से बहुत बहुत बड़ी गलती हो गई अब मैं छोड़ना चाहता हूँ और अकसर जिस तरह बिजली करंट लगता है बिजली का जब करंट लग जाता है तो उसे तब तक पकड़े रखती है बिजली तब तक उसमें बलड होता है और जैसे ही उसमें से बलड निकल जाता है बिजली उसे वहीं का वहीं छोड़ देती है तो नशा भी ऐसा ही है जब विक्ति को पकड़ लेता है उसका सब कुछ चूसना शुरू कर देता है धन, रिस्ते, चरित्र, चैन और उसके स्वास्थे जब सब कुछ चूस लेता है जब उसमें कुछ नहीं बसता तो उसे छोड़ देता है वो विक्ति तब कहता है कि अब मैं छोड़ दूँगा, मुझे अभी तक उधारन याद है, शायद आठ नो साल पहले, किसी के पती चानन देवी में एडमिर थे, और बहुत उची पोस्ट पे थे, हमारे दीदी, जो ब्रिंदा दीदी है, वो उन से मिलने गए, शराप पिया क मैं सच कहा रहा हूँ, उसने बोला कि अगर मैं इस बर बच गया, तो मैं जंदगी भर, ना पियूंगा, और औरों को भी छोड़ाता रहूँगा, अब दीदी के तरफ देखा, आखों में आसु भी आये, दीदी दृष्टी देके, योग करके, शुब भावना देके आई, जेकिन कहा ना, जब उसने उसे छोड़ा उस नशे ने, तब तक उसमें कुछ नहीं बचा, चार दिन, पास दिन हुए और उसने प्राण छोड़ दी, अब हम इसके गृफ्ट में आते कैसे हैं, आते कैसे हैं, हमारा कल्चर इसे खीच के लाता है, जो फिल्में हम देखते ह उन फिल्मो का असर हम पर पढ़ता है, फिल्मो का असर कैसे पढ़ता है, अभी उससे पहले जो कैंसर वाली बात थी, वो मैं बता रहा था, कि जब उसको कैंसर हुआ, तो यहां आके बहुत रोया, कि मुझे लगता है, मृत्व हो जाएगी मेरी, अब मैं बच्छे हुआ न उसे यह सविकार कराया पहले दिन, कि आतमा अजर अमर अविनाशी है, आप इस से अलग हो जाएए, शरीर से अलग होना सीखे, जब उसमें मेडिटेशन किया पांदस मिट का, तो वो बिल्कुल शरीर से अलग होने का जो उसे भानुआ तो उसे इतनी वो पावर मिली, वो गया, डाक्टर को जाके बोला, No, I am ready for operation. और वो उसने आके अपना अनुवह सनाया दो दिन बाद, कि उस जो कैंसर इंस्ट्यूट है राजी एदर, शाहर रोहिनी में है, तो वहाँ उन्होंने बोला, कि वहाँ जितने और कैंसर जिनको डाइगनोज हो रहा था, वो रो रह तो फिल्में हमारे अंटर कैसे करती हैं, हमारा कल्चर, हमारा धरम कैसे अंटर करता है, और किस तरीके से हम उसमें ट्रैप में आते हैं, फिल्मों में आपने देखा होगा, कि जब एड आती है, और उस एड से हम कैसे परभावित होते हैं, आपने जब फिल्में देखी है वो सिग्रट निकालता है और ऐसे करता है फिर बंदूग निकाल के ऐसे करता है फिर उसके मूह में आती है फिर वो ऐसे करता है तो इसका नाम याद है कौन है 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 रजनी कांथ देखो आपके दिमाग में बैठा हुआ है कि रजनी कांथ हीरो है ऐसे करता है वो भी फिल्म है 20-25 साल पुरानी है अभी तक बुद्धी में बिठा दिया है कि हीरो सिग्रट ऐसे पीता है कुली में अमिता बचन बीडी पीता है शीग्रट नहीं पीता बीडी पीता एड आती है दाने-दाने में, दाने-दाने में, केसर का दम, अब मैं जब पहली बार सुना तो पता लगा केसर, आपको पता है कितने रुपे किलो है, कितने? है ना, तीन हजार रुपे किलो है, पांच रुपे की पुडिया में, वो दाने-दाने में केसर डाल के आपको बेच रहे हैं, और आप स्टाइल से खेच रहे हैं, और वो कमला पसंद, पान पसंद, वो जब खाते हैं एड में, और वो बड़े से काम करते हैं, उनका लोगों क बड़ा उचा क्रेक्टर्स दिखाते हो, खाते हुए, तो हमारे यह अंदर भर दिया गया है, दाने-दाने में केसर का तो नहीं, कैंसर का दम है, दाने-दाने में किस का दम है, कैंसर का दम है, तो हमारे दिमाग में भर दिया गया है, किर्किट का मैच चल रहा है, शारुक कि मन में बैठ जाता है हिरोश सिगरट पी टाए वो दिखाया नहीं गया ऐसे नहीं दिखाया गया जान के दिखाया गया उस एक सीन के लिए लिए करोण रुप्या लिए उसने एरो बन-व, वैसे ही दिखाया जाएगा कुली में बीडी इसलिए दिखाई कि जो गरीब तवका है वो बीडी पीता है तो उसको बीडी दिखा दिया गया कि हाँ जन मानस बीडी पीता है और मैं अभी पिछले ये दो-तिन साल से देखा हमने अपने देवताओं में भी वो चीज डालनी शुरू करती I said 20-25 साल पहले की फोटो देखो जो शंकर के रूप में दिखाते हैं स्माइलिंग फेस तपस्वी वेस और ऐसे बैठा हुआ है तपस्या में मगन अब कावड का असपस जमाना चलता है तो उसको दाड़ी दिखाके बिखरे हुए बाल और चिलम लेके उसे पीता हुआ दिख हम भी पी सकते हैं गाने भी ऐसे बनाए गए वो कूछ बाड़ाज कर आबार थे वा कुछ एक एक बालटी भांग पी के चड़ गया भूला शिवलिंग पे ऐसा कुछ गाना सा बनाया उन्हें एक बालटी भांग तो बहलना भांग यह निशा जाए जया फैशन function हो, जब शराब नहीं है, तो लोग बोलते हैं मज़ा नहीं आया, मैंने ऐसे महानुबाबो, ऐसे महाश्यों को दिखा आ है, झो खुद नशा नहीं करते, लेकिन उन्होंने अपनी बरातों में, अपने बचियों के और बेटों की बरातों में नशा दिया और सर्व कराया है कहां जहां पहले शादियों में मंगल गान होते थे आज कल डीजे में उल्टे सिदे गाने बसते हैं तो शादियां भी मंगल में कहां रही चलती भी दो तिन साल तक ही है वैसा ही होता गया ना कहां होता है तो उस कल्चर को बिठा दिया गया दीरे दीरे फिर अब ये माफिया दीरे पहले इसमें गुसा बड़ा उसमें बड़े प्यार से बताता है जिस कंपनी के 50 परसेंट पचास पर्तिशत उसके गाक हर पांच साल में छे साल में मर जाएं तो वो क्या करें उस कंपनी का क्या होगा महलो आप में से भी कई बिज्नसमन बैठे हैं आपके घाकर पांच से साल बाद मर जाएं आधे 50 परसेंट तो क्या करोगे उस कंपनी का क्या होगा क्या होगा है कि लोस में जाएगी लेकिन नशे वाली कंपनिया जिसके 50 पर्तिशत लोग हर 5 से 10 साल में मर जाते हैं वो दिन पर दिन तरक्की कर रहे हैं, उनके रीपर्जेंटिटिव, उनके सेल्समेन ऐसे हैं, कि हर बार पचास परतीशत वो ढूंडते हैं, और वो पचास परतीशत किन को ढूंडते हैं, आपके बच्चों में से ढूंडते हैं, आपके बच्चों में से ढूंडते हैं, फिल ये दोहका मिले तो क्या प्याइन Nicole ने शराब कर दो हमारे बिठा दिया गया जब भी कभी धूखा मिले बिजनस में कई और तो हमने देखा है क्या करना चाहिए शराब तुम्हेंanka पता लॉस हो रहां मेरे को है तो ले पी ़ही पी रहा है लॉस हो रहा है और दिखा ये जब बहुत फिल्मों ने देखो क्या दिखाते जब व्यक्ति को कुछ नहीं वह सुझ रहा डिकर्टीटिव दिखाते हैं है उक दो सिंखुर ញग्ड़ पी तरह इसको एकड़म आइडिया तो क्या आइडिया था को हमारे कल्चर में और सब में धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे-धीरे- अब भी निवाज़े क्या जाई यह उसको बगवन से और वो ऐसे ऐसे करके बैश के जीरे जीरे वापश आखे और चले जाते हैं देवता को पंदरा मीटर लग जाते हैं सोचने में इसने मांगा किया मुझसे उससे मांगा क्या मुझसे और वो फिर बाद में कुछ ऐसा दे देता है बाद में जाके उसे कहते है मैंने ये थड़ा मांगा था मैं तो वो बोला था कि तू मुझ में चबा के आएगा तो डंग से सुनूंगा कैसे वो सुना ही नहीं देता है उसे क्या करें तो यह जीवन है हमारा यहां ब्रह्मा कुमारीज में जब यह एक्जिबिशन जब कराई जाती है बाहर समझाए जाता है तो मैंने बड़े प्यार से हमारे यह दॉक्टर आये थे दॉक्टर सचिन परप उनसे पूछा उन्होंने वही जब डिसकेशन हुआ तो जिन्होंने अपना नशा चोड़ा गांजा चूटा, स्मैक चूटी, शराब चूटी, सिग्रट चूटी, गुटका चूटा एक एक दिन में 40-45 गुटके खाने वाले, एक एक दिन में एक एक बोतल पीने वाले, ऐसा ही है ना भाई, है? 45-45 गुटके ऐसे ऐसे बैठे जो सिर्फ फिल्म के फिल्म देखने जाते थे, इसलिए जाते थे, कि फिल्म से मतलब नहीं है तीन घंटे का, वहाँ बैठ कर उसे पीना है, वो मेरे को अलग अलग तरीके बताते हैं, कि बैसा हम तो कैमपा कोला में वो आदी वो डाली और आदी वो डालके मिक्स करके ले नहीं है तो बैठ के ये ह कमपा हुए वहीं से की般 लेके जा रहा हूँ और वहाँ बैठ के पीछे आराम से पीते रहते रहाए हरूं तो उन नशे वालों से मैने भी सीखा जब हर जगा नशा कर सकते हैं, तो हमने इस नशे को अध्यातम के नशे से जोड़ा, जब हमने अध अपल भी हट गया, maturity आई, अंदर से नशा निकल गया, नशा अंदर बनता है, अंदर बनता है नशा, बाहर कुछ भी नहीं है, आप रसगुल्ला खा रहे हैं, इतना टेस्टी है, लोग बोलते हैं, रसगुल्ले में मिठा से, रसगुल्ले में सुवाद है, मैंने कर नहीं, आ खाया जाएगा, वही रसगुल्ला उसी टेस्ट से खाया जाएगा, अब कोई बोले, अरे, यह रसगुल्ला आपने ही मंगाया, आदा तो खाजाओ, कैने अब यह मूं से बाहर आ जाएगा, वही रसगुल्ला आदा इतने टेस्ट से खाया, वही रसगुल्ला आदा इतने अब टेस्ट का तब, हमारे पास जब आये कई लोग लशा चुड़ाने के लिए इसने बोला इसका कोई side effect होनी है, सबसे ज़्यादा नशेडी विक्ति को एक tension होती है, कि आप जो meditation दे रहे हैं या कोई दवाई देते हैं, इसका कोई side effect नहीं है, तो बड़े प्यार से हमारे एक भाई है, वो थोड़ा मजाकिया भी हैं, जो सामने बैठे हुए, वो बोलते हैं, जब तु शराब से नहीं मरा तो दवाई से कहां से मर जाएगा अब तक, तो चिंता मत कर, कुछ नहीं होगा, करने आपकी दवाई से कोई side effect हो जाएगा, अभी तरे को अभी तक तेरे शराब या बीडी से अगर नहीं हुआ side effect, तो उससे भी कुछ नहीं होगा, तो आजा, आजा, तो उनके ऐसे ऐसे नशे, उनके धीरे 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 छूटना शरूआगा, तो ये कैसे छूटता है, दुनिया में हर चीज, कुद्रत का एक तरकीब है, वो हर चीज जबरदस्ती छड़ाती है, जबरदस्ती, आपको जो चीज पसंदा है, कुद्रत वही चीज सबसे पहले दूर करती है, आप नोट करें, जिसको बहुत मीठा पसंदा है, बहुत मीठा पसंदा है, या कोई ऐसी चीज पसंदा है, तो जा तो मीठा शुगर के रूप म या दात गाइब हो जाएंगे, तो पड़ा होगा, खा नहीं सकते, रिष्टे दूर हो जाएंगे, ऐसे ऐसे, कुद्रत जबर्दस्ती वो चीजी उठाकर निकालके ले जाती है, फोर्स लगाती है, ऐसे ही साइस भी उसे फोर्स से निकालती है, उसे रिहबिलिटीशन सेंटर में डाला जाता है, जिसको नशा छोड़ना हो, टीन महीने उसको नशे उस जगह एक जेल होती है, और कुछ न नशा नहीं मिलता, पहले दो, तीन दिन बहुत तडपता है, चार दिन तडपता है, इदर बुदा टक्रे मारता है, तो वहां उनसे लड़ता भी है, लेकिन वो दर्वाजा बंद, उसे थोड़ा थोड़ा नशा दिया जाता है, थोड़ा सा, वही हलका सा, और वो उसको धी तीन महीने में वो नॉर्मल हो जाता है, लेकिन नाइनटी परसंट केसिस में देखा, जब वो अंदर था, तो छूट कया मजबूरी में, जब वो बहार आया, नाइनटी परसंट लोगों ने दुबारा से नशा शरू करना शरू करते हैं, लेकिन जब इन नशा करने वालों पे जो गुटका खाते हैं, बीडी पीते हैं, तंबाकु खाते हैं, शराब पीते हैं, किसी गुरूब में तंबाकु का सेवन या शराब का सेवन, वो जब करते हैं, उन पर राजयोग का अभ्यास कराया गया, उनको डेली ब्रह्मा कुमारिस में नियर बाई सेंटर पे जाके उन्होंने सेशन लिये अध्यात्मिकता वाले इश्वरिय ग्यान और राजयोग का नीमित अभ्यास किया तीन महीने में देखा पंद्रा सो लोगों पर सर्वे उस पर रिसर्च में उन्हें लिया गया छूटे तो डेड़ लाग से भी ज्यादा लोगों के नशे पंद्रा सो लोगों पर स्पेशल उनपर रिसर्च की गई जिन में से 63 पर्संट दोगों ने एक महीने में ही नशा छोड़ दिया अगे kadu 3 मिने से चार मिने तक चोड़ पाए और के वल साथ परसंट है जिरे चोड़ने में आठ या नो महीने लगे और आठी या नो महीने लगे और उसमें तीन या चार परसंट जो और बचे या दो परसंट जो इसमें अभी इस कल्कुलेशन बचे वो नहीं छोड़ पाए यानि वो आना ही छोड़ दिया उन्होंने यहां आना छोड़ दिया तो उनकी चॉइस थी कि यह लेना या ले यह लेना तो उसे छोड़ नहीं पाए चले जाए में 83 परसंट लोग तीन से छे महीने में इस नशे से निकल सकते हैं इस नशे से निकला राजयों का नीमित अभ्यास किया जब हम मेडिटीशन करते हैं तो मेडिटीशन से यहां हैपी हार्मोन बनते हैं आपकी भाशा में उसे हैपी हार्मोन बोलेंगे वो हार्मोन बनते हैं जिस तरह चाय में निकोटीन होता है तबाकू में निकोटीन होता है जब हम यहां जब हम मेडिटीशन करते हैं जो सुख मिलता है यहां जो मेडिटेशन करते हैं उन बहनों को भी अनुबव हो भाईयों को भी अनुबव हो जो मेडिटेशन करते हैं तो ऐसा ही फील करते हैं कि I am feeling I am peaceful I am loveful जैसे वो महसूस कर तो उन्हें ऐसा लगता है यहां से happy हार्मॉन निकलके उसे relaxation मिल रहा है और जब व्यक्ति कोई नशा करता है तो उसको भी उस समय ऐसा ही फील होता है चाहे वो गुटका खाता है चाहे कहनी खाता है जए कुछ भी खाता है तो उसको पर्टिकुलर समय के लिए ऐसा होता है लेकिन वो बार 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 करते करते हैं ब्रेन उसका habitual बन जाता है और जो तूट रहे थे वो जुड़ने लग जाते हैं, ऐसे कई फैमिलीज हैं जिन्होंने का कि हमारा परिवार तूटने के कगार पर था, डूबने के कगार पर था, जब हम इस संस्था में, किसी भी रूप में जुड़े और हमारे परिवारों में ये नशा धीरे-धीरे विदा ले गया भगवान का साथ हमें हर मुसीबत से निकाल देता है हर आदत से निकाल देता है हर दलदल से निकाल लेता है तो इसके लिए हम आपको निमंतरन देते हैं यदि आपके नियर बाई नजदी की रिस्तेदारों में कोई ऐसा हो लेकिन हमारे यहां आने का एक ही वो है वो व्यक्ति खुद छोड़ना चाहता हूँ अगर खुद नहीं छोड़ना चाहता तो फिर कुदरत छड़वाती है कोई एक औरगन, कोई एक अंग उससे ले लेती है दान में और फिर रहता है नहीं है हमारे जानकारी में कई ऐसे हैं जिनका लीवर खराब हुआ तो उसकी वाइफ ने आदा लीवर अपना दिया, लीवर डोनेट करते हैं उसने आदा लीवर अपना दिया, तो वो आदा लीवर लगा उसे वो तीन साल अराम से चला, तीन साल बार फिर पीना शुरू हो गया तीन साल बार फिर पीना शुरू है, आदत नहीं बदली, चीजें बदली अब ऐसा ही एक की पैंक्रियास निकल गई, पैंक्रियास ही नहीं है उसकी शरापी पी के, पैंक्रियास निकाल दी गई अब वो इतनी दवाईयां खाते हैं, जितना हम भर के कटोरी में दाल तीन टाइम खाते हैं इतनी दवाईयां भर के वो खाते हैं और उसके आधार पड़ चलता है चलो स्वास्थे तो अलग बात है, जिस घर में शराब पी जाती है, जिस घर में नशाक किया जाता है, उसी घर में आप देवी देवताओं की फोटवें लगाते हैं, धोने के बाद उनको टच करते हैं, अगरबती जलाते हैं, जिस घर में अगरबती देवता को जलाई जा र रहे हैं तो बरकत कहां से आएगी ऐसे मैंने परिवार देखे हैं जहां कमाई तो बहुत है लेकिन बरकत नहीं है शांती नहीं है चैन नहीं है सुख नहीं है तो शांती चैन सुख आपके दुआर पर खड़ा आपको निमंतरन दे रहा है कि आएए भग्ये बनाईए और औरों को भी बचाईए आखरी के दो पैंट में बताऊंगा हम में से कई ये सोच कर बैठे हैं कि हम कभी कबार पीते हैं ज्यादा नहीं पीते है जिस तरह दरवाजा अगर बंद कर दिया जाए और कुंडा लगा दिया जाए आप अंदर बैठे हैं और आपके चार दुश्मन है और चार दुश्मन बाहर से धक्का दे रहे हैं तो वो दरवाजे को धक्का दे रहे हैं, आप आराम से बैठे हैं, वो दरवाजे से बिढ रहे हैं, जब दरवाजा तोड़ेंगे तब आपके पास आएंगे, ये है बिलकुल ना पीना, कोई भी नशा ना करना, और जो कहता है, बहुत कम लेता हूँ, कभी कबार लेता हूँ, उसने दरवाजे का कुंडा खोल दिया, लेकिन दरवाजा बंद है, कुंडा खुला हुआ है, लेकिन दरवाजा बंद है, पीछे उस तरफ चार लोग धक्का दे रहे हैं, नशा अकेला नहीं आता, कोई भी नशा साथ में गुस्सा लाता है, फरस्टेशन लाता है, नसेड़ी ल गुस्सा आ गया है, इसलिए भी करते हैं, और इस तरफ आप एक खड़े हो और उस तरफ चार खड़े हैं, तो चार धक्का लगा रहे हैं, और इधर से एक रोक रहा है, तो केवल पांच दस सेकेंड ऐसा लगता है, कि एक जो रोक रहा है, वो उसे रोक पा रहा है, लेकिन पात दस सेकंड बाद वो चार एंटर कर जाते हैं तो इसलिए कुंडा लगा देना चाहिए मेरे कोई बार किसे ने कोश्चन किया कोई डॉक्टर थे कहा थोड़ा बोता पीना जाया जाया ब्रेंडी या इतना हम इतना ही पीते हैं नहीं पीते हैं मैंने का जितनों ने भी शुरू किया पहली बार में दो बोतल या 40 गुट के पहले देनी शुरू नहीं किया जिनों ने भी शुरू किया पहले कम शुरू किया लेकिन कम से एकदम जादा होते होते उन्हें पता भी नहीं लगा यहां एक बड़ा psychological आपको उत्तर दे रहे हैं, जब हम अपनी मान्यताओं को अपने धरम से जोड़ दें, तो वो चीजें हम ज्यादा फालो कर सकते हैं, बजाए किसी के, और चीज के, कैसे? हमारे जो नौन वेज नहीं खाते, तो जब उनको नौन वेज दिया जाता है, जो नास्तिक टाइप होते हैं, और जो उनको नौन वेज या नशे की कोई बात होती है, तो अभी वो कुछ नहीं करते हैं, अगर वेजिटेरियन वेज तो वो कभी भी नौन वेज खा सकते हैं, और जो नशा नहीं करते हैं, वो कभी भी नशा कर सकते हैं, लेकिन जब आप इसको अपने धरम से, अध्यातम से या भगवान शब्द से जोड़ देंगे, तो जिंदगी भर आप उस पे रहेंगे, हमारे एक मित्र है, वो थाइलेंड गए, किसी बिजनस टूर पे, तो वो व सनीर के टुकड़े होते हैं, ऐसे बीफ के टुकड़े सजाके उसके पास लाके रखे दिया, उसने गोर से दिखा, ये किया तो इसने का बीफ, तो उसने ख WILL I'm vegetarian हो, तो कोई बात ही रहाए, सारे टुकड़े हटाकर अलग कर दिया, कहरा developments flexND हो, है कहरा एक जो ऐन्ट हूँ जाना उसके लिए बहुत मुश्किल होगा। उसने चावल और निकाल दिये थोड़े-थोड़े, कर आब खा लो। कर नहीं, मैं इसको खाई नहीं सकता। तो तो और चावल ले आता हूँ, कर नहीं मैं अब आपके होटल का खाई नहीं सकता। तो वो लड़ने लग गया और उसको पैसे देखर आया, उस समय वो कह रहा था, भाई कि मैं जो चीज फालो कर रहा हूं बच्छपन से, मैं उसको समझा नहीं पाया, लॉजिकली नहीं समझा पाया, मैंने का बहुत अच्छा किया, जहां हम लॉजिकली किसी को समझाना अगर उनके गुरु की तरफ से वो चीज मना है तो उन्होंने वो धक से छोड़ दिया नहीं ना Rehabilitation Center गए ना कहीं गए उसके वल एक उस धर्म के एक शब्द ने उन्हें छोड़ दिया लेकिन जब धर्म से भी जुड़ते हैं तब भी धोखा हो जाता है क्योंकि धर्म में भय से जुड़ते हैं कि भगवान सजा देगा अगर हम उसके कोई बात नहीं मानेंगे तो धीरे धीरे लोग भय से तो बचे लेकिन अब ये जमाना आ गया लोग भय से भी नहीं चुटते आप जिस पीडी में आपका बच्पन था आप माता पिता से भय से डरते थे कि थपड़ पड़ जाएगा अब जो आपके बच्चे हैं अब आप उन्हें मारते नहीं है क्योंकि वह जमाना पहला टाइप रेडर था टीवी था पहले टीवी ऐसा था उसमें दो थपड़ मारो तब उसमें चैनल आता था अब के टीवी पे दो मारो तो यह स्क्रीन टूट जाती है वह टीवी और यह टीवी आप जब बच्चे और अब के बच्चे इतना अंतर है जो पहला ग्यारा सो नोकिया आता था वो चोथी मंजल से भी गेर दो तो उसका कुछ होता था अब का इस हाथ से भी निकल जाता है तो तूट जाता है तो धीरे-धीरे लोग डेलिकेट हो रहे हैं नर्म हो रहे हैं भय से नहीं वह एमोशनली कम जो अंदर से वीक हो रहे हैं मांसिक रूप से तो मांसिक रूप से स्टॉंग करने के लिए धर्म से भी एक उची चीज़ से जोड़ेंगे तो जीवन में वो सारी चीजे निकाल कर एक उधारन से खतम करूंगा भागवान कैसे हमें बदलता है पानी की बूंद बादल से जब नीचे गिर कर जमीन पर आती है जब वो गंदी हो जाती है तो दुनिया वाले उसे उसे फिल्टर करते हैं अलग अलग तरीके से आरो एकवागार पुराने कोईले का मैथड लेकिन प्रकरती उसे क्या करती है उसमें से गंदगी नहीं निकालती गंदगी वही रहने देती है बूंद को उच्छा उठा देती है सूरे आता है सूरे आकर उस बूंद को उसमें से एवोपरेट कर देता है भाब बना देता ह जब वो नीचे गिर रही है तो दुनिया देख रही है गिरते हुए कीचर में जाते हुए, गटर में गुस्ते हुए सब दिख रहा है लेकिन जब वो उपर उठती है तो उसे कोई नहीं देख पाता कोई भी नहीं देख पाता दिखती नहीं है वो भाब बनकर उपर गई और पुनाय शुद्ध हो गई तो ये शुद्धी का तरीका भगवान अपनाता है हम में से गंदगी नहीं निकालता गंदगी वहीं